Swami Prasad Maurya ji, BJP से मोह भंग होने की वजह आप क्या बताएँगे? और अब RPN Singh का आना और पडरौना से वो आपके सामने खड़े होंगे चुनावी मैदान में, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए कश्यप जी,
जी सर।
पहली बात तो भारतीय जनता पार्टी और मंत्री पद से इस्तीफा देने का कारण मैं पहले ही बता चुका हूँ कि भारतीय जनता पार्टी ने वादा किया था सबका साथ सबका विकास।
हम्म। हम्म।
सत्ता में आने के बाद पाँच साल तक हमने देखा कि बारी बारी से अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, पिछड़े वर्गों के आरक्षण को खत्म करने का महापाप कर रहे हैं। भारतीय संविधान की मंशा के विपरीत मनमाने तरीके से एक वर्ग जाति विशेष के लोगों को सत्ता में सभी आरक्षित पदों के खिलाफ बैठा रहे हैं। अभी अभी उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती में उन्नीस हजार आरक्षित पदों पर इन्होंने सामान्य वर्ग के नियुक्ति पत्र दे दिया।
हम्म।
सभी मेडिकल कॉलेजों में एक वर्ग विशेष के लोगों को भर्ती अभियान पिछले सात महीने से चला रहे हैं। पीजीआई में बैकलॉग, सामान्य वर्ग के लोगों की बैकलॉग पहली बार मैंने देखा। होता यह था कि अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, पिछड़े वर्गों का आरक्षण कोटा जब पूरा नहीं होता था तो बैकलॉग सिस्टम के माध्यम से भर्ती करके उस जगह को पूरा किया जाता था। इन्होंने पीजीआई जैसे उच्च उच्च चिकित्सा संस्थान में बैकलॉग के नाम पर एक पचपन पदों पर इकट्ठा सामान्य वर्ग के लोगों को भर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
सभी उच्च शिक्षण संस्थानों में इसी प्रकार से बिना विज्ञापन के, बिना किसी एडवर्टाइजमेंट निकाले, एक लाइन का प्रस्ताव ला, ला करके कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं है, इसलिए इन पदों को सामान्य वर्ग से भर लिया जाए।
हाँ सर। हाँ।
बारी बारी से हर जगह मनमाना केवल ऊँची जात के लोगों को बैठाने का जो पाप कर रहे हैं, सबसे बड़ा विरोध हमारा इनकी इस नीति से है जो संविधान की व्यवस्था के विपरीत काम कर रहे हैं, हमारा विरोध उससे है।
जी। हम्म।
और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश में जो कुछ हुआ, किसान इनकी नीतियों से त्रस्त था, सालों साल खुले आसमान के नीचे बैठने के लिए मजबूर हुआ, यहाँ तक कि लंबे अरसे तक धरना आंदोलन में तमाम किसानों को शहीद भी होना पड़ा। आज पूरा छुट्टा जानवर उत्तर प्रदेश में किसानों की पूरी फसल चट कर जा रहे हैं। और इसके साथ ही साथ आज पूरा बेरोजगार नौजवान आउटसोर्सिंग व्यवस्था निकाले हुए हैं। मैंने कैबिनेट में विरोध किया कि आउटसोर्सिंग सिस्टम जो लोगों के चयन का है, यह बिचौलियों को मोटा करने का है, बेरोजगार नौजवान जो रोजगार पाता है उसका शोषण है, इसको खत्म किया जाए।
हाँ। ठीक है,
लेकिन नहीं, खत्म नहीं किया, क्योंकि आउटसोर्सिंग में सब उन्हीं के लोग बैठे हुए हैं।
पडरौना से लड़िएगा सर, ठीक है, पडरौना से लड़िएगा RPN Singh के खिलाफ, RPN Singh के खिलाफ।
इसके साथ ही साथ इनकी गलत नीतियों से आज छोटा व्यापारी सड़क पे आ गया है। तो स्वाभाविक रूप से जो इनकी गलत नीतियां हैं, हाँ, जो इन...
जी जी मौर्य साहब, अब क्या RPN Singh के खिलाफ पडरौना से आप उम्मीदवार होंगे? क्योंकि उधर तो लगभग लगभग बात तय लगती है।
मैं कश्यप जी आ रहा हूं, मैं कश्यप जी आ रहा हूं, उस पर, उस पर
अब, अब देखिए ना, नहीं स्वामी जी पहले सवाल तो सुनिए। स्वामी प्रसाद मौर्य जी, ओबीसी नेताओं की अब पूरी होड़ मची हुई है, चाहे वो अखिलेश यादव हो चाहे बीजेपी हो।
जी।
आप मौर्य समुदाय के दम पर क्या पडरौना से चुनाव लड़ेंगे? RPN Singh एक बड़े कुर्मी नेता के तौर पर बीजेपी में शामिल हो गए सर, पूर्व मंत्री रह चुके हैं केंद्र सरकार में यूपीए के, आपके सामने होंगे, पडरौना से चुनाव लड़िएगा उनके खिलाफ?
पहली बात तो ये रंजना कश्यप जी, वहां से लगातार मैं तीन बार विधायक हो रहा हूं।
हम्म
पौना की जनता मुझे हाथों हाथ लेती है, हर चुनाव में विजयी बना के भेजती है। रही बात RPN Singh जी राजमहल में पैदा हुए हैं, उनको लोग कुंवर RPN Singh कहते हैं, राजा साहब के नाम से वो सुविख्यात हैं।
हम्म
और साथ ही साथ जब राजा और फकीर में लड़ाई होती है तो स्वाभाविक रूप से फकीर भारी पड़ता है और राजा को शिकस्त मिलती है। और इसलिए तीन बार, एक बार उनकी मां जी की जमानत जब्त हुई मेरे खिलाफ, दो बार उनके उतारे गए प्रत्याशी बुरी तरीके से हारे हैं।
हम्म
अब तीसरी बार अगर राजा साहब, चौथी बार राजा साहब खुद आ रहे हैं, की जनता ने जिस तरीके से पहले हमारा साथ दिया फिर हमारा साथ देगी, क्योंकि वो जानते हैं कि राजा साहब के पिताजी भी केंद्र प्रदेश में मंत्री रहे हैं, लंबे अरसे तक राजनीति उनका भी हो रहा है दबदबा।
हम्म हम्म
RPN Singh भी तीन बार वहां से विधायक रहे, एक बार सांसद रहे, लेकिन जो विकास उन्होंने पूरे अपने लंबे टेंडर में नहीं किया होगा, मेरे जाने के बाद उस सारे विकास कार्य जनता को देखने को मिला है, जमीन पर जम, अमली जामा दिया गया है।
जी। ठीक है, हम्म हाँ।
इसलिए जनता पूरा का पूरा हम पर विश्वास पहले भी किया है, फिर करेगी, क्योंकि स्वामी प्रसाद मौर्य नहीं बल्कि swami prasad maurya का काम कोरोना में बोलता है।
हाँ ठीक है, इस इसको जरा फैक्ट्स के आधार पर स्वामी जी, स्वामी प्रसाद मौर्य जी, इसको जरा फैक्ट्स के आधार पर बातचीत करते हैं। तीन पार्टियों से, कई जिलों से आप बारह चुनाव लड़े, पांच जीते, पांच बार विधायक रहे, जिसमें से कई बार आप बीएसपी की तरफ से विधायक रहे।
जी।
सात चुनाव आप हारे, आपके बेटे दो चुनाव लड़े, दो चुनाव हारे, आपकी बेटी तीन चुनाव लड़ी, दो बार हारी, एक बार सांसद बनी। इधर अगर हम ट्रैक रिकॉर्ड देखें RPN Singh का, तीन बार वो विधायक रहे, एक बार सांसद बने। तो कांटे का मुकाबला है सर, कांटे का मुकाबला है। और एक और बात, आप कह रहे थे वो राजा हैं, आप फकीर हैं। सर राजा तो अभी आप बने हुए थे, मंत्री थे, कैबिनेट मंत्री, जिन नौकरियों पर सबसे ज़्यादा बीजेपी को घेरा जा रहा है सर, आप तो श्रम रोज़गार मंत्री थे, श्रम रोज़गार मंत्री थे प्रभु, आपने कितनी नौकरियों का
देखिए, लोकतंत्र में लोकतंत्र में लो, राजशाही में राजा होता है, लोकतंत्र में विधायक होता है, सांसद होता है, वो जनता का सेवक होता है। प्रधानमंत्री जी खुद अपने को कहते हैं, अपने को सेवक बोलते हैं। इसलिए लोकतंत्र में जो सेवा भाव से आता है, वही जनप्रतिनिधि कहलाता है। राजमहल में जो रहता है, वो राजा कहलाता है। इसलिए दोनों में अंतर है। उस अंतर को आप मिटा नहीं सकती हैं।
अरे वो भी तो चुनाव से ही लड़के आते थे ना, विधायक सांसद चुनते थे। पर मेरा सवाल का जवाब दीजिए ना स्वामी प्रसाद मौर्य जी, मैं बोल रही हूँ कि श्रम रोज़गार मंत्री आप, श्रम रोज़गार मंत्री आप, हाँ हाँ ये सच है, आप आप पडरौना से अभी विधायक हैं, ये सच है और ये भी हम दर्शकों को बता रहे हैं।
वो ठीक है, लेकिन मेरे जाने के बाद, मेरे जाने के बाद लगातार जनता, वहाँ की जनता ने उनको नकारा है। मेरे जाने के बाद, जब तक मैं,
स्वामी प्रसाद मौर्य जी मेरा सवाल सुनिए, आप श्रम रोज़गार मंत्री थे सर, हैं? जनता के दम पर ही, अब तो राजा वाजा वाली बात पुरानी हो गई, कोई, कोई महल में रह ले, जनता नहीं पूछ रही किसी को। जो विधायक चुनकर आता है, जो मंत्री बनता है, उसकी तरफ़ आज से देखते हैं। नौकरियों पर बीजेपी को घेरा जाता है सर, आप श्रम रोज़गार मंत्री, आपने क्या किया? या फिर 14 जनवरी मकर संक्रांति के इर्द गिर्द 2022 में अचानक स्वामी प्रसाद मौर्य जी को लगा कि ये बीजेपी तो एंटी ओबीसी है, ये बीजेपी तो कुछ कर ही नहीं पा रही। आपने बतौर श्रम रोज़गार मंत्री क्या हासिल किया?
कश्यप जी, आप सुन लें अच्छा सवाल किया आपने। श्रमिकों के कल्याण के लिए बोर्ड का गठन हुआ 2009 में।
हम्म।
2009 से लेकर 2017 तक कुल सात लाख श्रमिक लाभार्थी थे। आज हमारे कार्यकाल में एक करोड़ लाभार्थी हुए हैं। कुल सात पूर्व की सरकारों के आठ साल में, नौ साल में मात्र चौंतीस लाख पंजीयन था मजदूरों का।
हम्म।
आज एक करोड़ तीस लाख के पार पंजीयन हो गया है। और साथ ही साथ जितना पिछले दस सालों में रोज़गार नहीं दिया गया, हमने अपने सेवाजन विभाग से निजी क्षेत्रों में पाँच लाख से ज़्यादा नौजवानों को रोज़गार दिया है निजी क्षेत्रों में। सरकारी क्षेत्रों में विभिन्न आयोग निगम होते थे, वो वहाँ से जाते थे। लेकिन आपने सवाल किया विभाग का तो विभाग की उपलब्धियाँ जो हमने गिनाई हैं, वो इसलिए कि समाज के समाज के अंतिम व्यक्ति की सेवा करने का मौका।
अब तो लग रहा है आप योगी जी का प्रचार कर रहे हैं सर, अब तो लग रहा है स्वामी प्रसाद मौर्य जी, लग रहा है आप योगी जी का प्रचार कर रहे हैं, कितनी नौकरियाँ दी आपने। हम्म हम्म।
आपने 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 मेरे विभाग का काम पूछा तो मंत्री के रूप में, मैं कभी मंत्री के रूप में खादी ग्राम उद्योग मंत्री जब था तो पूरे उत्तर प्रदेश, पूरे देश में पहला स्थान होने का गौरव मुझे मिला था और तत्कालीन प्रधानमंत्री से मैंने पुरस्कृत हुआ था। आज भी न भूतो न भविष्यत सम सेवाजन विभाग के रूप में, मंत्री के रूप में जो मैंने काम किया, न कभी कोई इतना कर सकता है, न कर पाएगा। और रही बात हमारा किसी नेता से कोई विरोध नहीं है, हमारा है इनकी गलत नीतियों से विरोध।
हम्म।
अगर ये आरक्षण को अजगर की तरह नहीं निकले होते तो शायद मैं भी भाजपा नहीं छोड़ा होता। आज जिस तरीके से दलितों और पिछड़ों की अपेक्षा हुई, दलितों और पिछड़ों के आरक्षित जगहों पर सामान्य वर्ग के लोगों को तैनाती कर दिया। आज ऊंची जातियों पर सरकार मेहरबान है, किसानों का छुट्टा जानवर किसान चर खेत चर रहा है और बार बार कहने के बावजूद उसकी कोई व्यवस्था नहीं हो रही है।
हम्म।
आज जिस तरीके से बेरोजगार नौजवान ठगी के शिकार हो रहा है, सारी नीतियां इनकी जो आज जन विरोधी हैं उसका विरोध मैं करता हूं। मैं किसी नेता का विरोध नहीं करता हूं, किसी व्यक्ति का विरोध नहीं करता हूं। इसलिए हमेशा लड़ाई राजनीति में नीतियों की होती है, नीतियों का स्वागत होता है और गलत नीतियों का विरोध होता है।
मौर्य जी,
तो मैंने इनकी गलत नीतियों का विरोध किया है।
नीतियां नैतिकता, नीतियां नैतिकता इतनी बड़ी थी तो 2017 से 2022, मतलब जनवरी के महीने में जब चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया तब आपको समझ में आया सर ये?
हाँ, उसी समय समझ में आना भी चाहिए, क्योंकि जब जनादेश का समय होता है तो निर्णय उसी समय लेना चाहिए और साथ ही साथ पांच साल तक जनादेश का सम्मान करना चाहिए। तो स्वाभाविक रूप से भारतीय जनता पार्टी मेरे लिए नया प्लेटफॉर्म था।
मन
भारतीय जनता पार्टी में जब मोदी जी ने कहा था कि लोग मुझको नीच कहते हैं क्योंकि मैं पिछड़ी जात में पैदा हुआ हूं, उससे प्रभावित होकर भारतीय जनता पार्टी में गया था। मैंने सोचा कि नेता बदल गया तो चरित्र भी बदल गया होगा, नीति भी बदल, नीति बदली होगी, लेकिन मैंने देखा चेहरा जरूर बदल गया लेकिन चरित्र नहीं बदला। और जब उजागर हो गया तो समय आने पर मैंने उसका खुलासा किया।
जी।
आज स्वाभाविक रूप से उचित अवसर पर मैंने निर्णय लिया और कहा भी गया है कि जब लोहा गर्म है तभी हथौड़ा चलाना चाहिए।
जी। हम्म नहीं, हथौड़ा तो आपने सही टाइम पर चलाया, लेकिन swami prasad maurya जी, ये जनादेश का सम्मान था या मंत्री पद का मेवा था जो आप पांच साल तक टिके रहे?
नहीं, जनादेश का सम्मान था। देखिए, जो विभाग मेरे पास था वो केवल वेलफेयर स्कीम चलाने का था, जिसका पूरा का पूरा लाभ का जो भी पैसा होता था उसके बैंक के खाते में जाता था, मैनुअल ट्रांसफर नहीं होता था। और कोई भी हमारा अधिकारी हो, कर्मचारी हो, सभी ने ईमानदारी से, सेवा भाव से श्रमिकों के लिए काम किया, बेरोजगार नौजवानों के लिए काम किया।
हम्म।
इसलिए चिंता उनको होनी चाहिए जो मलाई खाते रहे हों। और साथ ही साथ swami prasad maurya मंत्री रहते हैं तो, नहीं रहते हैं तो हमेशा मस्त रहते हैं, हजारों कार्यकर्ताओं से घिरे रहते हैं। आज मैं मंत्री नहीं भी हूं तो भी हजारों कार्यकर्ताओं से घिरा रहता हूं और हमेशा आज से नहीं, मेरा बयालीस साल का संघर्ष है। बयालीस साल की संघर्षों में मैं जनता हमारे पास हमेशा रही है, आज भी है, आगे भी रहेगी, क्योंकि हम प्यार से सभी, सभी का काम करते हैं, सभी को सम्मान देते हैं और इसीलिए पूरे प्रदेश का कार्यकर्ता किसी भी वर्ग जात का हो, वो मेरा सम्मान करता।
हम्म। हम्म। जी। 2009 में कुशीनगर से सर rpn singh ने आपको हराया था?
उस समय मैं पहली बार पार्लियामेंट चुनाव लड़ने गया था, उस समय मैं वहां के लिए अजूबा था, लेकिन उसमें पार्लियामेंट में भी पडरौना में श्री RPN Singh हारे थे,
वो भी युवा रहे होंगे। हम्म
वो भी हारे थे पार्लियामेंट, पार्लियामेंट के चुनाव में भी पडरौना में RPN Singh हारे थे।
हम्म ठीक है, फिर जबरदस्त मुकाबला होगा, मतलब पडरौना से मान ले कि ये सुपर फाइट होने वाला है आप दोनों का।
अरे चुनाव में मुकाबला तो होता है, होना भी चाहिए। चुनाव चुनाव होता है, चुनाव चुनाव में स्वाभाविक रूप से चुनावी नजरिए से उसको देखना चाहिए और इसलिए वो उस पर बहस की नहीं, वो तो जनता तय करेगी।
नहीं, swami prasad maurya जी सुनिए, एक बात बार बार कही जाती है, हम हम लोग खबर चला देना फिर कि पडरौना से आप चुनाव लड़ रहे हैं।
देखिए ये तो तय, देखिए मैं समाजवादी पार्टी में हूं, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी तय करेंगे हमें क्या करना है, लड़ना है, अगर लड़ना है तो कहां से लड़ना है, और नहीं लड़ना है यानी प्रचार में जाना है, क्या करना है क्या नहीं करना है, वो जिम्मेदारी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी देंगे और जो भी देंगे उसका स्वागत होगा।
हम्म ठीक है, ठीक है, अपने मोहभंग के लिए बीजेपी के लिए तमाम वजह बताई, लेकिन चाहे वो मायावती जी हो, एक सेकंड, नहीं नहीं स्वामी जी एक सवाल और एक सवाल अभी लगाए लगा के रखिए कान में।
ओके, thank you.
मायावती जी ने भी आपने कहा था कि वो टिकट बेचती हैं इसलिए आप पार्टी छोड़ रहे हैं, लेकिन उन्होंने कहा नहीं आप परिवारवाद कर रहे थे इसलिए अच्छा हुआ आप खुद ही चले गए। बीजेपी की तरफ से भी अंदर खाने से किसी ने खुलकर नहीं कहा, लेकिन ये आरोप लग रहा था कि आप अपने बेटे के लिए आप टिकट मांग रहे थे। अब ओपी राजभर भी कह रहे हैं कि नहीं नहीं उनके बेटे को एमएलसी का टिकट दिया जाएगा। तो मामला परिवार का क्या है क्या?
अब देखिए आरोप,
नहीं, दो बार तो आप चुनाव में उतार ही चुके हैं उनको, तो आप नहीं चाहते कि आपका बेटा भी चुनाव में आगे बढ़े पॉलिटिक्स में?
बेबुनियाद आरोपों का कोई इशारा नहीं होता। मैं आपको रंजना जी बोल देता हूं, आप बहुत सीनियर सीनियर, मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष किस भूमिका में उनको रखेंगे वो खुद तय करेंगे। समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में काम करने की छूट सबको है, और अगर कोई भूमिका अदा करनी है तो वो तय करेंगे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी।
हम्म
इसलिए इस पर बहुत ज्यादा राजनीतिक उतावलापन ठीक नहीं होता है। और पहले भी जिन लोगों ने भी ये कहा कि मैंने इनके लिए टिकट मांगा, ये केवल अपनी खींच मिटाने के लिए कहते हैं, बुला बुला के इन्होंने टिकट दिया था,
बेटे को सर, बेटे को बुला बुला के टिकट दिया था।
बेटे को भी बेटी को भी।
हम्म हम्म तो आपकी भी तो इच्छा होगी।
हाँ, आप बहन जी से पूछ लीजिए, कभी अकेले में बैठेंगी आप उनसे पूछ लेना, ईमानदारी से उनसे पूछ लेना।
हाँ हाँ अच्छा, यहां पे बात हो गई कि नहीं हो गई है एमएलसी के टिकट के लिए बेटे के लिए?
अब कश्यप जी, अभी वो एक तो पहली बात तो ये उचित अवसर नहीं है। दूसरी चीज, आप अगर एमएलसी के लिए दावा ठोकिए तो मैं आपकी बात जरूर कर लूंगा।
नहीं, हम लोग क्यों एमएलसी करेंगे सर, हम तो आपसे सवाल पूछेंगे। जब सवालों से आप लोगों को इधर उधर बचना होता है तो हम लोगों पर आ जाते हैं। लेकिन अगला सवाल बताइए कि आपकी बेटी तो अभी भी संघमित्रा मौर्य में, संघमित्र
नहीं नहीं, कभी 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 मीडिया के लोग भी राजनीति में आते हैं, कभी कभी मीडिया के लोग भी राजनीति में आते हैं।
नहीं, वो सुप्रिया श्रीनेत जी हमारे साथ है, वो इन सवालों का जवाब देंगी। जो उनको जाना होता है वो जाते हैं। आप इस तरह का ऑफर टीवी पर बैठ के तो मत ही दीजिए। लेकिन ये बताइए कि संघमित्रा मौर्य, आपकी बेटी अभी भी भारतीय जनता पार्टी की ही सांसद है, ये अरेंजमेंट आपको ठीक लग रहा है? असहजता तो नहीं होती?
देखिए, मैं आपको पहले बता दिया हूं, एक बार और हमारी आपकी बातचीत हुई थी, उस समय भी ये प्रश्न आया था।
जी।
मैंने कहा था कि राजनीतिक फैसला मैं अकेले लेता हूं, राजनीतिक फैसला में मैं पंचायत नहीं करता हूं। जितने विधायक, जितने भी माननीय मंत्रीगण और विधायकों ने इस्तीफा दिया था, मैंने किसी से बात नहीं किया था। मेरे इस्तीफे के बाद स्वतः स्वप्रेरित होकर के उन्होंने निर्णय लिया था। जिसने भी निर्णय लिया उसका मैंने स्वागत किया और जिसने नहीं निर्णय लिया मैंने उस पर कोई दबाव नहीं डाला।
हम्म।
इसलिए स्वविवेक से जो साथ आया उसका स्वागत, जो नहीं आया उसका निर्णय उसको मुबारक।
हम्म।
मैं कभी भी दबाव की राजनीति में विश्वास नहीं करता हूं।
हम्म।
इसीलिए निर्णय जब भी लेता हूं तो पंचायत करके नहीं लेता हूं। जब हमें देखा कि दलितों और पिछड़ों के खिलाफ काम हो रहा है, उनका आरक्षण मारा जा रहा है, भारतीय संविधान की व्यवस्था को लोग तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, आरक्षित पदों के सापेक्ष सामान्य लोगों की भर्ती कर रहे हैं, तो मैंने उसका विरोध किया। ये हमारे दिल की बात थी, अंदर की बात थी। और जब भी जुल्म जातीय अत्याचार दलितों और पिछड़ों पर हुआ है, मैं मुखर होकर के उसका विरोध किया हूं।
हम्म। लेकिन अब बात घूम फिर कर वहीं पहुंचती है। श्रम रोजगार मंत्री आप, श्रम देने की जिम्मेदारी आपकी, आप कह रहे हैं कि ये लोग मतभेद करते रहे, तो आप क्या कर रहे थे सर पांच साल?
देखिए रंजना जी, आप बहुत सीनियर रिपोर्टर जरूर हैं, लेकिन जब चैनल का मालिक जिस खबर को दबा देता आप उसको चाह करके भी नहीं बोल सकती हैं। कैबिनेट में जो फैसले लिए जाते हैं, मैं कैबिनेट में इसका विरोध करता था। मंत्री होने के नाते मैं चैनल में उस बात को नहीं रख सकता था। उचित प्लेटफॉर्म कैबिनेट था, कैबिनेट में मैं लड़ता भी था, विरोध भी करता था। और यहां तक कि कई ऐसे मौके आए जब मुख्यमंत्री हमसे सहमत जताते थे, लेकिन प्रस्ताव को स्थगित नहीं करते थे।
हम्म।
नतीजा होता था कि प्रस्ताव का बहाना लेकर के लोग अपना काम मनमाना करते रहते थे। यही विरोध था।
हम्म।